Welcome guys, आपका स्वागत है Dream High Academy में। और आज हम बात करेंगे जो मेंस के रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं और जो सॉल्व्ड क्वेश्चंस है। देखिएगा, आपने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा, लेकिन क्या आपके सामने अगर ये क्वेश्चन पूछा गया है, अगर आपके सामने ये क्वेश्चन पेपर में आएगा, comment upon the negative aspects of non cooperation movement. जी हाँ, एक बार फिर आप सुन लीजिएगा, इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। आप वहाँ पे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को याद करके जाओगे, इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएँगे, कुछ ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। Comment upon the negative aspects of the non cooperation movement. मैं और भी, मेरे पास लगभग 194 क्वेश्चंस हैं जो सॉल्व्ड पेपर्स है इंडियन नेशनल मूवमेंट के रिलेटेड, हिस्ट्री के रिलेटेड, Polity के रिलेटेड और Geography के रिलेटेड। हिस्ट्री से 194, Polity और Geography से भी ऑलमोस्ट लगभग अराउंड 200 200 ईच होंगे। तो कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि अब आपको यहाँ पे मैंने ये मेंस के लिए ये क्वेश्चंस क्यों लाए, क्योंकि कल ही आपने देखा होगा कि नोटिफिकेशन एक इजरा की जेकेपीएससी ने की जो मेंस एग्जामिनेशन है वो प्रीलिम्स के तीन महीने के बाद होगा, तीन महीने के बाद यानी फोर्थ ऑफ जो अक्टूबर होगा, अक्टूबर में होगा। तो काफ़ी कम समय दिया है। तो अभी से आपको प्रिपरेशन, आपको प्री कम मेंस की प्रिपरेशन करनी है। जी हाँ, प्री कम मेंस की प्रिपरेशन करनी है। और इन तीनों के जो वो वेटेज है आपको खुद पता है, लगभग तीन से चार सौ जो मार्क्स है ये कैरी कर लेते हैं। अगर आपने इनको अच्छे से पढ़ लिया तो आपका जो है एक अच्छा पोर्शन और अच्छे चांसेस बन जाते हैं आपके सिलेक्शन होने में। तो चलिए हम अब इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगर जी हाँ, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना चाहते हो तो join our Telegram channel Dream High Academy J K S S B and J K P S C for P D F notes. जी हाँ, फॉर पी डी एफ नोट्स हम प्रोवाइड करेंगे वहाँ पे पी डी एफ नोट्स। और आप पर्सनल वहाँ पे हमें ये मैसेज भी कर सकते हो, हमारे जो व्हाट्सएप ग्रुप्स है ऑलरेडी वहाँ पे मैसेज भी कर सकते हो मेरे पर्सनल नंबर पे कि किन किन को चाहिए ये नोट्स। जी हाँ, तो पढ़ लेते हैं अब कमेंट अपॉन द. और ये जी जी एक और बात, एक और बात सबसे इम्पोर्टेंट, वहाँ पे comment upon the negative aspects of non cooperation movement, आपको ये एक चीज़ याद रखनी होगी, टाइम प्लस जो लिमिटेशन ऑफ वर्ड्स, वर्ड्स की लिमिट होनी चाहिए। आपको 10-15 सेंटेंसेस में आपको पूरा क्रक्स निकलना चाहिए, आपको 2-3 पेजेस में नहीं जाना है, आप याद रखिएगा। इसीलिए मैं ये शॉर्ट करके लाया हूँ, आप खुद देख लीजिएगा कि कितना शॉर्ट है और कितना शानदार आंसर है। तो हम आगे, आगे पढ़ लेंगे। As regards the negative aspects of the movement, अब किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, non cooperation movement. Of the objectives for which, कौन कौन से ऑब्जेक्टिव्स थे, पंजाब रॉन्ग, जी हाँ पंजाब रॉन्ग जो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, Khilafat demand and Gandhi ji promise of securing Swaraj within a year of launch of the launching of the movement. जी हाँ, ये चीज़ें जो थी वो उनके जहन में थी कि हमें ये अचीव करनी है, ओके, और इनके खिलाफ इन्होंने लड़ लिया था, यानी स्टार्ट किया था इस मूवमेंट को। This movement had been launched, could not be achieved at lot. ये लॉन्च किया गया था इन्हीं के लिए, लेकिन अचीव नहीं कर पाए। देखिएगा लिखने का तरीका भी। The suspension of the movement caused a permanent discord between Indian National Congress and the Muslim League. अब एक डिस्कॉर्ड बन गया। डिस्कॉर्ड मतलब हो गया यहाँ पे जो हारमोनी थी, जो एक माहौल था आ, प्यार और मोहब्बत का बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स, वो अब एक डिस्कॉर्ड में बदलने लगा। The suspension of the movement caused a permanent discord between Indian National Congress and the Muslim League, which launched a vicious, जी हाँ, विशियस प्रोपेगेंडा। ये एक बार फिर मैं यहाँ पे पढ़ लेता हूँ। Which launched, which launched a vicious which and the Muslim League, which launched, launched a vicious propaganda that the Congress, जी हाँ, that the Congress had used the Muslims. अब मुस्लिम लीग के जो कुछ मेंबर्स ने इनके बीच में अब फूट पड़ गया और उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने हमें यूज़ करने के लिए नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को यूज़ किया। जी हाँ, as the tool during the non cooperation movement to the to achieve its selfish ends, to achieve its selfish ends. अब ये मुस्लिम लीग के जो लोग हैं उन्होंने किन को कहा, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के जो मेंबर्स थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, उनको कहा कि आप लोगों को अपने सेल्फिश एंड्स को अचीव करना था, इसीलिए, इसीलिए आप लोगों ने ये जो है आ, हमारा, हमारा साथ दिया। And that it had deceived the Muslims by calling off the movement abruptly. और आपने डिसीव किया हमें, हमें धोखा दिया, एन वक्त पे हमें धोखा मिला आप लोगों से। किस वजह से? जो आपने कॉल किया, यानी वो मूवमेंट को सस्पेंड किया एब्रप्टली, एब्रप्टली। जी हाँ, on account, on account of the sudden suspension of the movement, Mahatma Gandhi's efforts to promote Hindu Muslim unity bore bitter fruits. देखिएगा फिर से एक क्वेश्चन जो पूछ रहा है हम उसी के तहत आंसर दे रहे हैं, उसके बाहर हम जाने की कोशिश नहीं कर रहे, न जाना है। जेके पी एस सी में हो या आप जब सिविल्स का एग्जाम देते हो आपको इसी तरह की स्ट्रेटेजी अपनानी होगी। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है देखिएगा, Mahatma Gandhi efforts to promote Hindu Muslim unity bore bitter fruits in the years that followed. जी हाँ, दैट फॉलोड का मतलब है जो साल इसके बाद आए हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो थी वो बजाय करीब आते लोग हिंदू मुस्लिम वो दूर हो गए। और ये किसकी वजह से, यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा हमें नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की वजह से। जी हाँ, अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा, हमारे पास, मैंने आपको कहा कि क्वेश्चन बैंक है हमारे पास Polity के रिलेटेड भी, जो ऑलरेडी केस जो ऑफिसर्स से यहाँ के कश्मीर के, उन्होंने ही इसको सॉल्व किया है, यानी इन्होंने ही इसको प्रिपेयर किया है। जे के पी एस सी के जो पेपर्स है, जो सॉल्व्ड पेपर्स है, और उसके साथ साथ जो पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स है, जी हाँ, पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स है, it was, it has been compiled by the panel of experts, team of experts, जिन्होंने ऑलरेडी KAS एग्जामिनेशंस को क्वालिफाई किया हुआ है।
ये प्रीवियस ईयर्स जो क्वेश्चन पेपर से सॉल्व्ड हिस्ट्री के भी है, इंडियन Geography के भी है और इंडियन Polity के भी है। खुद आप इनसे आप देख लीजिएगा कि कितना कैरी करते हैं ये मार्क्स आगे आने वाले एग्जाम्स में, कितना कैरी करेंगे भी। एक अच्छा पोर्शन आपका कवर हो जाएगा यहाँ पे। तो आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको किस तरह के नोट्स चाहिए और आ, क्या आपको चाहिए या आपको नहीं चाहिए। वैसे तो आप सबको चाहिए नोट्स, और मैं ये एक बात यहाँ से ज़रूर कहूँगा कि आपको प्रिपेयर करना चाहिए मेंस के लिए। जी हाँ, मेंस के रिलेटेड। जब आप मेंस के रिलेटेड अपने आप को तैयार करेंगे अभी से ही, तो आपका ज़्यादा समय, मैं ये कह सकता हूँ कि उस वक्त नहीं लगेगा जब आप मेंस के लिए प्रिपेयर करोगे। आफ्टर प्रीलिम्स आपकी तैयारी जो होगी वो 60 से 70% कवर हो जाएगी, आपका सिलेबस 70% तक कवर हो जाएगा और सिर्फ आपको रिवीजन में उस वक्त ध्यान देना होगा, जो कि हर कोई बच्चा कर लेता है। तो आप भी यही कोशिश कर लीजिएगा अपनी तरफ से कि जो ये एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम में आप अच्छे मार्क्स स्कोर, स्कोर करोगे। और ये स्कोर तभी होंगे जब आपकी प्रिपरेशन एक सिस्टमेटिक तरीके से राइट फ्रॉम द बिगनिंग चलेगी। जी हाँ, well begun is half done. अगर आपने अच्छी शुरुआत की, अच्छी शुरुआत की तो आपकी प्रिपरेशन और आपका जो रिज़ल्ट होगा आपके ही अकॉर्डिंगली होगा, मतलब आपकी हक में होगा, न कि आप आपके अगेंस्ट होगा, आपके ही हक में होगा। और साथ में ये एक और बड़ी बात मैं आपसे यहाँ पे करने वाला हूँ, मैंने कुछ वीडियो जो है अबाउट हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री, वो अपलोड किए हुए हैं, आप वहाँ पे देखे, जाके देख सकते हो। क्राउन रूल और उससे पहले जो 1857 की सूरत हाल जो बनी थी यहाँ पे, रिवोल्ट ऑफ 1857, वो किस तरह से हुआ और क्यों हुआ। तो जी हाँ, मैंने आपसे कहा कि लगभग 194 क्वेश्चंस हमारे पास है हिस्ट्री के रिलेटेड, और प्लस अलग से पर्सनालिटीज़ जो इंडियन हिस्ट्री में अलग पर्सनालिटीज़ के रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो भी अलग होंगे। हो सकता है वो शायद फिफ्टी प्लस हो या अराउंड से सेवेंटी फाइव प्लस हो। तो यानी एक कंप्लीट आपको पैकेज मिलेगा यहाँ पे हिस्ट्री का, Polity का, Geography का, और बाकी का हम वो अकॉर्डिंगली देखेंगे कि डिमांड जिस तरह से स्टूडेंट्स करेंगे एज पर डिमांड हम आगे बढ़ेंगे। मैं ज़्यादा वक्त आपका इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा ले रहा हूँ क्योंकि आपकी स्ट्रैटेजी जो है ना प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस के ऊपर भी होनी चाहिए। और यहाँ पे आपको पूरे सिस्टमेटिकली, अब ये मैंने क्वेश्चन, आप ये कहोगे कि नॉन कॉपरेशन पे पहुँचे ये इन्होंने क्वेश्चन, इनको तो स्टार्ट में पूछ पूछना चाहिए था। इंडियन नेशनल मूवमेंट जब से स्टार्ट हुआ तो वो जब जब यहाँ पे ड्रेन ऑफ वेल्थ हो गई तो वो क्वेश्चन पूछने वाले, मैं इसीलिए ये क्वेश्चन पूछा क्योंकि ये ऑलरेडी आप लोग पढ़ते भी हो। इस वक्त जे के एस एस बी के एग्जामिनेशन की तैयारी में बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं, तो इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन आपके सामने लाया ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया भी मिले कि हमने ये पढ़ा है लेकिन इस तरह का आंसर हम नहीं लिख पा पाते, इस तरह का आंसर हम नहीं दे पाते अगर हमारे सामने ये क्वेश्चन पूछा जाता कल जे के पी एस सी की तरफ से। वहाँ पे पूछा जाता है कि illustrate the answer, comment the answer, आप इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मेरी तरफ से यही आपसे आ, एक सजेशन होगी कि आप लोग अपनी प्रिपरेशन जो है वो अकॉर्डिंगली स्टार्ट कीजिए मेंस के हिसाब से, और अपना ऑप्शनल भी तय कर लीजिएगा। यहाँ पे हम ऑप्शनल सारे जो कोचिंग है वहाँ पे हम यहाँ पे हम कराएंगे as per need, as per need हम कराएंगे। जी हाँ, एज़ पर नीड। तो थैंक यू गाइस, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और साथ ही में आप लाइक और ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। तो थैंक यू गाइस।